नमस्कार, स्वागत है आपका न्यूजरूम पोश्ट में है, मैं हूँ आपके साथ रोशने सेंग पाकिस्तान के पूर्व खिलारी साइथ अनवर का एक वीडियो वाइरल हो रहा है जिसमें वो क्रिकेटर के जरिये धर्म का प्रचार करते दिखाई दे रहे हैं यानि क्रिकेट का इस्तमाल धर्म के लिए किया जा रहा है इसके साथ ही अनवर ने दक्षिन अफिरका के पूर्व प्लेयर हसीम अमला पर भी संस्निये दावा किया है बता दे बुद्धवार को दक्षिन अफिर्का के खिलारी हासिम ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से सन्यास लेने की गोशना की थी हाशिम ने क्रिकेट जगत में काफी नाम कमाया लेकिन साइध अनवर जैसे क्रिकेटों के लिए हासिम की पहचान सिर्फ एक मुसल्मान है वाइरल वीडियो में साइध अनवर कहते हैं कि विश्च कप में कितने लोग इसलाम कबूल कर रहे हैं अल्ला ने वर्ड कप को जरिया बनाया हासिम हमारा क्रिकेटर है उसने कितने लोगों को कलमा पढ़ाया एक हिंदू खांदान है पूरा मुसल्मान हो गया मुहम्मद यूसुफ कितने लोगों का जरिया बना आपको अल्ला ने बहुत टैलेंट दिया जो करना है करो कारोबार करो हुकूमत जो मर्जी चलाओ अल्ला को साथ ले लो और नभी का काम अपना बना लो वीडियो में पूर्व पाकिस्तानी कप्तान साइध अनवर के मताबिक क्रिकेट के जरिये हासिम ने कई लोगों का धर्मारतन कर मुस्लिम बनाया इस वीडियो को लेकर अभी तक दक्षिन अफिरका के पूर्व खिलारी का रियक्सन सामने नहीं आया है उदर साइध के स्वयान पर सोशल मीडिया यूजर्स अपनी प्रतिकिया दे रहे हैं और उनको जम कर खरी कोटी भी सुना रहे हैं साथी साइध को ट्रोल भी किया जा रहा है अगर आपको मारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर जरूर करें अगर आपने मारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब करें